इत्तिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इत्तिहाद में आप सभी का खैर मगदम है आज दो रमजान आहम खबर पर एक नदर सबसे पहले सूर किया इस साल रमजान के लिए दर्बार गली में बाजार नहीं सजाए जाएगा चुनाओ के बाद रात के कर्फ्यू का अंदेशा महराश्ट में भी किसी तरह का लॉंगड इस बार किसकी होड़ी जी इन तमाम से पहले एहम मौज़ू भारत में कोरोना बम फट रहा है क्या आस्ता पर भारी महा मारी है दर असर हमने कल वी इस बात का तथकरा किया था कि मरकज पर हंगामा करने वाले कुमपर खामोश क्यों है लेहादा मामिला अब इतना ही नहीं किस कदर दोगली पॉलिसी इस देश में चली जा रही है अब इससे बढ़कर मिसाल आपको कहीं नहीं मिल सकती जब देहली मरकज को खोलने के बारे में आदालत में पेटिशन पर सुनवाई के दवरान जो फैसला दिया था है वो भी आजीब हो गरीब है डिडियम यह यानि से रोका गया खैर अब इस पर वब बोर्ड ने और अदावत का दर्वाजा कटकटा है लेकिन सारी दुनिया देख रही के हरी दुआर के कुम्ब में तकरिबर तीस लाग से भी जायद लोगों ने शाहिस नान की डुपकी लगा दिया है जहां पर किसी तरह का ना तो थर्म पर कैसे किसी धर्म के आस्ता महामारी पर भारी पड़ती है देख सकते हैं वही दूसरी और मरकज मामिला महद पांच हजार लोग जिनको लॉक्डाउन का कोई इल्म नहीं था अचानक हमारे मानमिया प्रधान मंत्री ने लॉक्डाउन का एलान किया और जो मशवरे के पर जब तीस तारीक तक यह शाहिसनान चलता रहेगा तीस तारीक तक यहां पर करोड़ों से भी करोड़ से ज्यादा लोगों की शिरकत का अंदाजा लगाये जा रहा है क्या धर्म इंसानियत से बढ़कर है अगर इंसान ही नहीं रहेगा तो धर्म लेकर क्या करोगे पर श नहीं थी और वैसे भी कोरोना की आमद नमस्ते ट्रंप से हुई है जिसे अंदबकता नहीं वांतलियाजा मरकज में फसे लोग अचानक लॉक्डॉन से पहले थे पर यहां जब के कोरोना की दूसरी लहराने की बात कहीं जा रही थी इसके बावजूद भी कुम्बकाय तमाम किया गया क्या इसे इस साल रद नहीं किया जा सकता था आज काम जिम्दा रहा है इसके लिए जहां लोगों को अक्षिजन पहे जा रहे हैं क्या इसके बावजूद भी कुम्ब इतना जरूरी था क्या इसे रद नहीं किया जा सकता था योग याजित तेनात पॉजिटिव हैं इन्हें तो व्याइपी कमरा मिल गया होगा पर घरीब आवाम को कुछ हासिल नहीं और आवाम तड़पकर बेमाउत मर ही है उत्तरभारत की कैफियत खौप ना का कि कौन जम्यदार इसके लिए क्यों कारवाई नहीं की जाती है महसे धर्म के आस्ता का बहाना बना कर क्या देश के अवाम की जान से खिलवाड कहा जाएगा इसकी दलीली भी आजए वह गरीब दी जा रही है कोरोना मरकद से ज्य एक मजब से नफरत कर यह इस पर रोग लगा दी जाती है और कुम्ब में करोड़ों लोग जमा कर शाहिस नान के नाम पर देश को खत्रे में डालने का काम किया जा रहा है हरी दोर में हजारों पॉजिटिव मरीज पाए जाने की खबर है यह भी वाज़र है के लिए ओदी कहते चुनावी रैलियों में मसरूफ है यू पिए सी इमत्यानाध को रद किया गया मतलब बच्छों के मस्तखबिल को रोशन करनी की बजा है धेरे में ढकिल दिया जा रहा है स्कूलों को बन किया जा रहा है पर चुनाव रद नहीं किया जाता कुमब का सनान किया जाता पर बच्चों के इम्तियानात रद कर देश को अंपड़ बनाने की साजिश की जा सकती है जिस तरह के फैसले हुकुमत ले रही है जल्द भारत में अफरा तफरीक के माहुल की तस्वीर नजर आ रही है खाना जंगी के असरात नजर आ रही है आवाम बगावत पर उतर सकती है अगर इन्हें दो वक्त का खाना मैसर नहीं हुआ तो लियाजा मुल्क की हुकुमत का मरमानी फैसले करने के वजाए देश हिट में फैसले ले वरना भारत में भी मैनमार जैसे हालाद बनने के लिए वक्त नहीं लग सकता वैसे वेल्गाम शहर में रमजान के रहना खास होती है कुछ गैरैंड लैन ह्ची जानी वगरार होसुमत खहते सकती है लियाजा जव्या मजडि दरबर घली में जह रहना करों diy उसक्तै इस बार भी इस नजारे से हम सब महरूम हो सकते वैसे भी चुनाओ यातराओं में कोरोना नहीं आता है बेलगम शहर के अतराओं में हजारों लोगों को जमा कर यातराओं का एकमाम किया गया है पर अक्सर हुकुमत को यह नजर नहीं आता है इन्हीं अवादत गाओं में जमा पर लाटियां भाजी जाती है, हमने पिछले सार तमाम मंजरों को महसूस किया देखा भी खैर हमने हमेशा हुकुमत के हिदायत पर अमल ही किया अब जो लोग इस पर अमल नहीं कर रहें वो बहुत भी रहें, खैर इस बार किसी तरह का लॉकडाउन नहीं होगा इसका एलान वजिर अलाए टॉपपा ने कहा है, पर रात के कर्फियू का एलान हो सकता है, महारास्ट ने भी लॉकडाउन का फैसला किया गया था, पर अवाम और ताजिरों ने इसकी मुखालफत की, तो ठाकरे हुकुमत रात के कर्फिय उपर आईए, लहाजा बाजार दिन में पूरी तरह शुरू रहेगा और रात को शायद बंद किया जा सकता है, अभी तक कोई सरकारी ऐलान दस्तियार नहीं हुआ है बेलगाम में चुनावी रेलिया जा रहे हैं, लोकसवा इंतखाबात के समीती उम्मीदवार की हमायत में महाराश्टर से शुसेना के लेडर संजर राउत ने भी अवामी जलास मुनकत किया था समीती उम्मीदवार शुमिशड़के को मराटी ओटरों की काफी हमायत हासिल हुरी है संजर राउत ने कहा कि हम कभी सोच भी नहीं सकते थे कि समीती इसकदर एक बार फिर अपना दम खम दिखाएगी लहाजा बेलगाम समीती के साथ महाराश्टरा हुकूमत की हमायत हासिल रही है उन्होंने करनाटक हुकूमत मराटी अवाम पर जल्म जाती कर रही है पर हम भी जानते हैं कि कहां क्या करना है लहाजा मैज इंसानियत की बुनियाद पर हम खामोश है शुबम शेर्के की जीत यकीन है और एक नई दिशाथ तरह कर सकती है महाराष्ट से कई बड़े लिडरों ने बेलगान लोग सबाचुनाओं में समीति उम्मिद्वार शुबम शेर्के को जितानी की अवाम से गुजारिश की महाराष्ट दिगर लिडरों में इतना जरूर है कि अपना वजूद फिर से कायम कर सकती है जिसका सीधा नुकसान भाज़पा को ही हो सकता है अगर बेलगान के हद तक बात की जाए तो भाज़पा लिडरों ने जीत दर्च कर किसी भी तरक्कियाती कामों को अंजाम नहीं दिया ऐसा बेलगान के अक्सरवाम का कहना मैज धर्मजात पात का अजंडा काफी दिनों तक नहीं चल सकता ऐसा कईयों का कैना लियाजार अगर यह मियस लाख ओट भी हासिल करती है तो उतने ही ओट भाज़पा के लिए कम हो जाते हैं वाज़ा रहे के पिछली मरतबा मराटी ओटों ने सुरेश अंग्री यानि के भाज़पा को ओट किया ता जाहिर है बाज़पा के ओट कटेंगे तो फाइदा कॉंग्रेस को ह करतर हे सकता है ऐसा कही सियासी नाई मराठी ओटों का जुकाव समीचिके ही तरफ ओगा सरण का मिलाखने के बराबर यहां तक में आने वाले इंटकाबात यहिंजिंक और जूभ इंतकाबात होंगे या मेले तक फिर से जित दर्ज कर सकते हैं सा सियासी माहिर इनका कहना है खबरों का सिल्सला यो ही चलता रहेगा देख तेरे इत्यादनों से शुक्रिया अदाव